नमस्कार दोस्तों, आज का जो वीडियो है बहुत इम्पोर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो ATM BTM का फॉर्म भर रहे हैं। सबसे पहली बात कि उनका कट ऑफ क्या रहेगा और किन स्टूडेंट को 10 अंक एक्स्ट्रा मिलने वाली है, सारी जानकारी आपको वीडियो में बताने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए, तभी आपको सारी चीज़ समझ में आएगी। ये आप देख रहे हैं कि आपका पिछले साल का ये रोस्टर है, इसके अनुसार आपको बता दें कि बीटीएम के लिए अनारक्षित अनारक्षित के लिए आपको साठ, संतावन, छप्पन, मतलब पचपन से अगर साठ के बीच अगर आपका मार्क्स आता है तो आप इसमें बिल्कुल सुरक्षित होंगे। पचपन से साठ के बीच अगर आपका मार्क्स आता है तो आप इसके लिए बिल्कुल सुरक्षित रहेंगे, भले ही आप कोई भी कैटेगरी में हो। जनरल वाले के लिए साठ के अप्रॉक्स और एस सी, एस टी या ओ बी सी वाले के लिए 55 के अगर ऊपर है तो वो आदमी इसके लिए सुरक्षित है। हम इसके बाद बात कर लेते हैं, कुछ और आपको दिखा देते हैं कि इसमें ATM के लिए, ATM के लिए अगर आप ये देख लीजिए, आप ऊपर में देख के पढ़ सकते हैं कि ये ATM का है, पिछले साल का जो आपको फाइनल कट ऑफ निकला था। आपको लास्ट में एक चीज़ और बताएंगे, आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा कि ये देख लीजिए कि जैसे कि ईबीसी का है, मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन, इस तीनों का मार्क बट्टा में थ्री करके 0.75 से गुना किया है। उसके बाद ये 52.54 ये आया है। उसके बाद इनको 10 नंबर एक्स्ट्रा दिया गया है। ये कहाँ से दिया गया है यही मैं आपको बाद में बताऊंगा। फाइनल जो है इनका बासठ पॉइंट चौवन हुआ है, तो इस पे ये इसका कट ऑफ बना है। उसके बाद फीमेल के लिए आप देख सकते हैं कि मैट्रिक, इंटर, ग्रेजुएशन इस तीनों का मार्क जोड़ के बावन पॉइंट पैंतालीस हुआ है, इनको भी 10 नंबर एक्स्ट्रा मिला है। उसके बाद बात कर लेते हैं कि जैसे ईबीसी है, बीसी है, ईबीसी, इसका आप देख सकते हैं कि अप्रॉक्स में आपको बावन, पचपन, छप्पन इस हिसाब से इनका जो है मैट्रिक, इंटर और ग्रेजुएशन पे मार्क्स बनता है। और फाइनल जो है कि देख रहे हैं कि आप किसी को 5 नंबर मिला है, किसी को 10 नंबर मिला है और किसी को कोई भी नंबर नहीं मिला है। तो ये आखिर कहाँ किस प्रकार से होता है। जनरल के लिए देख लीजिए कि जनरल का जो होता है आपका पैंसठ अड़सठ, मतलब अगर आपका 62 से ऊपर बनता है मार्क्स तो जनरल इसमें सुरक्षित होते हैं। और इस बार वाली कंडीशन में आपको 5 नंबर एक्स्ट्रा, 5 नंबर जो है आपको कम करके देखने को मिलेगा। आपको बात कर लेते हैं कि किनको मिलने वाला है 5 अंक एक्स्ट्रा। तो बिहार में अवस्थित विश्वविद्यालय या महाविद्यालय से उत्तीर्ण अभ्यर्थी को नियोजन में प्राथमिकता दी जाएगी। प्राथमिकता के तौर पर ऐसे अभ्यर्थी को 5 अंक अतिरिक्त दे होगा। अगर आप बिहार के महाविद्यालय से पास आउट है तो आपको 5 अंक वैसे मिल जाएगा। उसके बाद अगर आप पीजी हैं, और उसमें आपका पचहत्तर परसेंट से ऊपर अगर अंक है तो आपको पाँच अंक दिया जाएगा और अगर साठ से पचहत्तर परसेंट के बीच अगर आपका अंक है तो आपको दो अंक दिया जाएगा। तो जिन अभ्यर्थियों को, उन्हीं अभ्यर्थियों को ये फ़ायदा मिलेगा जो बिहार के हों और वो अगर पीजी किए हों तो पाँच अंक, पचहत्तर परसेंट से ज़्यादा हो और पचहत्तर परसेंट से कम हो तो दो अंक उनको दिया जाएगा। धन्यवाद।